एक और सवाल था, मैंने सोचा कि इस वीडियो में क्लियर कर दें। हो सकता है तो इस साल वाले बच्चों को तो फॉर्म फिल कर दिए होंगे तो इस साल वाले बच्चों को इसका ज़रूरत ना पड़े, लेकिन अगले साल जो बच्चे आएँगे, चाहे आप लोग भी बहुत सारे बच्चे को ऐसे माइंड में सवाल आ जाता है तो ये क्लियर करना ज़रूरी है कि जब COMPARTMENT का फॉर्म फिल करने जाइएगा, चाहे रिजल्ट आने के बाद आप देखते हैं कि आपके पेपर में एक COMPARTMENT एक SUBJECT में COMPARTMENT लगा हुआ है, दो SUBJECT में लगा हुआ है, किन्हीं किन्हीं का तीन SUBJECT में लग जाता है, तो किस केस में हम लोग अपना COMPARTMENT का एग्जाम इस उसी साल दे सकते हैं जिस साल हमारा रिजल्ट आया रहता है। तो ये बहुत अच्छा सवाल था, बच्चा बहुत comment करके पूछता भी है सब, और बहुत मतलब क्या कंफ्यूज भी रहता है सब, ये कह सकते हैं। तो इस वीडियो को देखने के बाद आपका सारा कंफ्यूजन दूर होने वाला है। अगर आप COMPARTMENT का एग्जाम देना चाहते हैं तो कम से कम क्लास टेंथ के लिए दो SUBJECT में अगर आपको COMPARTMENT लगा होगा, मतलब COMPARTMENT लगा होगा, तो आप लोग दो SUBJECT में एग्जाम अपना दे सकते हैं क्लास टेंथ के लिए। ऐसे अगर class12 के लिए बताएं तो cbse ये सख्त cbse ये निर्देश दिया है कि class12 के लिए आप सिर्फ एक SUBJECT में अगर आपको COMPARTMENT लगा होगा तो अपना इसी साल आप एग्जाम दे के उसको हटा सकते हैं। अगर एक से अधिक SUBJECT में class12 में अगर COMPARTMENT लगा होगा तो उसके लिए आपको एक साल पूरा वेट करना होगा और अगले साल आप जाकर उसका एग्जाम दीजिएगा। ठीक है, क्लियर हुआ कि नहीं? मतलब क्लास टेंथ में अगर दो SUBJECT में आपको COMPARTMENT लगा हुआ तो इस साल एग्जाम दे सकते हैं, दो में या एक में, ठीक है, एक या दो में अगर लगा होगा तो आप लोग निफिक्र होके इसी साल अपना एग्जाम दे सकते हैं जिस साल आपका COMPARTMENT लगा होगा, ठीक है, चाहे जिस साल आपका रिजल्ट आया होगा। अगर दो से अधिक आया होगा तो वो आपको नेक्स्ट ईयर फिर आपको एग्जाम देना होगा। ऐसे अगर हम लोग class12 का बात करें तो class12 में सिर्फ एक SUBJECT में अगर आपका COMPARTMENT लगा होगा तो उसी साल आप एग्जाम दे सकते हैं। अगर एक से अधिक में अगर लगा होगा तो आपको नेक्स्ट ईयर देना होगा, ठीक है। क्लास टेंथ और ट्वेल्थ में यही अंतर है। क्लास टेंथ के लिए दो SUBJECT आपको छूट मिलता है और class12 के लिए सिर्फ एक SUBJECT आपको COMPARTMENT आया होगा तो इस साल आप एग्जाम दे सकते हैं, ठीक है। तो इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको थोड़ा सा भी इन्फॉर्मेशन मिला होगा तो इस वीडियो को लाइक करना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।